हे नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास भी कोई सा भी मोबाइल हो, किसी भी कंपनी का हो और उसमें आपका जो बटन से ख़राब हो गए हैं और आप बिना बटन के स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कैसे लेंगे, आइए जानते हैं। यहाँ पे हमारे बटन ठीक हैं पर यहाँ पे हम बिना बटन के स्क्रीनशॉट लेंगे तो इसके लिए सबसे सिंपल तरीका है, आपको जाना है सिंपल प्ले स्टोर में। तो प्ले स्टोर ओपन कर लीजिए और यहाँ पे आपको सर्च करना है स्क्रीनशॉट। तो स्क्रीनशॉट आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा स्क्रीनशॉट टच, तीसरे नंबर का एप्लीकेशन। आपको इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। तो हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। ये सबसे सिंपल, इजी और अच्छा एप्लीकेशन है, इसलिए हम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये इंस्टॉल हो चुका है, यहाँ पे ये एप्लीकेशन आ चुका है, आप देख सकते हैं। तो आपको इस एप्लीकेशन को सिंपली ओपन करना है। ओपन करने के बाद ये हल्का सा वेट लेगा और आपके पास कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे आपको ओके करना है। सबसे पहले ओके करने के बाद आपको ऊपर दिखाई देगा स्टार्ट कैप्चर मॉनिटरिंग सर्विस, आपको इस पर टच करना है। अलाउ करने को कहता है तो अलाउ कर दीजिए अपने फ़ोन में। और यहाँ पे आपके पास ये वाला ऑप्शन आएगा तो आप इसे अनेबल कर दीजिए। फिर आप इसे बैक करें, तो मैं इसे बैक करता हूँ नीचे की तरफ से। और यहाँ पे स्टार्ट now आपसे कहता है तो स्टार्ट now कर दीजिए और हमारा काम पूरा हो चुका है। और यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखेगी, यहाँ पे कोने पे एक कैमरा बना हुआ आ चुका है, यानी हम किसी भी चीज़ का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पे हम व्हाट्सएप ओपन करते हैं और यहाँ पे हमें इस पेज का स्क्रीनशॉट चाहिए तो हम इस आइकन पे टच करेंगे। आपको जो दिखाई दे रहा है ये वाला, हम इस पे टच करेंगे तो उसका स्क्रीनशॉट हो जाएगा। तो ऐसा आप इसे यूज़ कर सकते हैं और आप इसको कहीं पर भी मूव कर सकते हैं, कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। और आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका स्क्रीनशॉट हो जाएगा। तो वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।